नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, आप देख रहे हैं साइंस का free practice set paper. Latest exam pattern में जीके सेक्शन में जो साइंस पूछी जा रही है उसमें सिलेक्टेड टॉपिक से बहुत क्वेश्चन साइंस में पूछे जा रहे हैं। इस वीडियो में भी आपको उसी प्रकार से प्रैक्टिस सेट पेपर सेट करके दिया गया है। आपने साइंस पूरी पढ़ ली है तो ये क्वेश्चंस भी आपसे पूरी अच्छी तरीके से बन जाएंगे। फ्री वीडियो है, पूरा देखिएगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप इसी प्रकार के वीडियो प्रतिदिन प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। मैं रोज तीन वीडियो अपलोड करता हूँ, तीनों के नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेंगे। तो चलिए अभी हम शुरू करते हैं साइंस का ये प्रैक्टिस सेट पेपर। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, आयरिस का काम क्या होता है? इस प्रश्न के लिए क्या ऑप्शन सही होगा? आयरिस का काम क्या होता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो आयरिस जो है आंख में जाने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? मुख्यतः मैंग्रोव वाले ज्वारीय वन कहां पर पाए जाते हैं? मुख्यतः मैंग्रोव वाले ज्वारीय वन कहां पर पाए जाते हैं? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो मुख्यतः मैंग्रोव वाले ज्वारीय वन जो हैं ये सुंदरवन डेल्टा में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, सुंदरवन डेल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मोनोजाइट बालू में निम्न में से कौन सा खनिज पाया जाता है? मोनोजाइट बालू में निम्न में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो मोनोजाइट बालू में थोरियम नाम का खनिज पाया जाता है। ऑप्शन नंबर थोरियम इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, उम्र को बढ़ने के साथ साथ निकट और दूरदृष्टि यानी कि दूर की वस्तुओं को फोकस करने में आंख में योग्यता में कमी आती है, इस परिस्थिति को क्या कहा जाता है? तो जैसे जैसे उम्र बढ़ती है आंखों में देखने में भी प्रॉब्लम होती है दूर की और नज़दीक की वस्तुओं को, इस प्रॉब्लम को प्रेस बायोपिया कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा, प्रेस बायोपिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोटोग्राफिक कैमरे को कौन सा भाग आंख की रेटिना की तरह काम करता है? फोटोग्राफिक कैमरे का कौन सा भाग आंख की रेटिना की तरह काम करता है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा फोटोग्राफिक कैमरे का फिल्म जो होता है वो आंख की रेटिना की तरह काम करता है। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फिल्म इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायु और जल की क्रिया द्वारा भूमि का हटाव क्या कहलाता है? वायु और जल की क्रिया के द्वारा भूमि का हटाव क्या कहलाता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो वायु और जल की क्रिया के द्वारा भूमि का हटाव अपरदन कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। वायु और जल की क्रिया के द्वारा भूमि का हटाव अपरदन कहलाता है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, येलो केक के नाम से जिस वस्तु की सीमा पार तस्करी की जाती है उसका नाम क्या है? येलो केक के नाम से जिस वस्तु की सीमा पार तस्करी की जाती है उस वस्तु का नाम क्या है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा uranium oxide. Option number B यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। येलो केक के नाम से जिस वस्तु की सीमा पार तस्करी की जाती है उस वस्तु का नाम क्या है? तो उसका नाम है uranium oxide. Option number बी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गैलेना का रासायनिक नाम क्या है? राइट आंसर क्या है? गैलेना का रासायनिक नाम क्या है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो गैलेना का रासायनिक नाम है lead sulphide. Option number C इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। लेड सल्फाइड गैलेना का रासायनिक नाम है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, संचायक बैटरियों में निम्न में से कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? संचायक बैटरियों में निम्न में से कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो संचायक बैटरियों में जो है सीसा का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, सीसे का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी परितंत्र में उत्पादकों का काम क्या होता है? किसी परितंत्र में उत्पादकों का काम क्या होता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो किसी भी परितंत्र में उत्पादक जो होते हैं वो सौर ऊर्जा को पकड़ते हैं और इसको रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। पेड़ पौधे पादप उत्पादक की कैटेगरी में आते हैं, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ बहुत कठोर और बहुत तन्य होता है? क्या उत्तर हो जाएगा? इनमें से कौन सा पठार, कौन सा पदार्थ बहुत अधिक कठोर और बहुत तन्य होता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो टंगस्टन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ये बहुत कठोर होता है और बहुत तन्य भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न है, यदि वायुमंडल ना हो तो आकाश का रंग हमें कैसा दिखाई देगा? यदि वायुमंडल ना हो तो आकाश का रंग हमें काला दिखाई देगा। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। आकाश का रंग हमें काला दिखाई देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, निम्न में से भारी धातु कौन सी है? इनमें से चार ऑप्शन में से भारी धातु कौन सी है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो यूरेनियम यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। भारी धातु है इनमें से, ऑप्शन में से right answer option number B सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, लेड पाइप पीने के जल को ले जाने के लिए उचित नहीं होता है, कारण क्या है? शीशे से, लेड से बना पाइप जो है उचित नहीं होता है पानी ले जाने के लिए, पीने वाला पानी ले जाने के लिए। क्यों? तो ये क्या काम करता है? ये वायु मिश्रित पानी के साथ घुलकर विषैले लेड ऑक्साइड उत्पन्न कर देता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। हाँ, प्रकाश का रंग निश्चित कैसे करते हैं? प्रकाश का रंग कैसे निश्चित किया जाता है? तो तरंग दैर्ध्य के द्वारा प्रकाश का रंग जो है निर्धारित किया जाता है, निश्चित किया जाता है। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा परितंत्र का अजीवीय घटक है? इनमें से परितंत्र का अजीवीय घटक कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा जल। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। परितंत्र का अजीवीय घटक है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान स्थित डेगाना किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? राजस्थान स्थित डेगाना किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो राजस्थान स्थित डेगाना टंगस्टन के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर टंगस्टन का उत्पादन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लाल कांच अधिक गर्म करने पर वह कैसा दिखाई देगा? लाल कांच अधिक गर्म करने पर वह कैसा दिखाई देगा? तो लाल कांच अधिक गर्म करने पर वह हरे रंग का दिखाई देगा। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, हरे रंग का दिखाई देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, पारिस्थितिकी तंत्र शब्दावली किसने प्रस्तुत की?
पारिस्थितिकी तंत्र शब्दावली किसने प्रस्तुत की? तो टेंसले इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। पारिस्थितिकी तंत्र शब्दावली टेंसले ने प्रस्तुत की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्वपरिस्थितिकी का मतलब क्या होता है? स्वपरिस्थितिकी का मतलब क्या होता है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा व्यक्तिगत जीवधारी का पारिस्थितिकी अध्ययन। ऑप्शन नंबर यहां पर सही उत्तर हो जाएगा व्यक्तिगत जीवधारी का पारिस्थितिकी अध्ययन स्वपरिस्थितिकी कहलाता है। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सफेद स्वर्ण के नाम से इनमें से किसे जाना जाता है? सफेद स्वर्ण के नाम से इनमें से किसे जाना जाता है? तो सही उत्तर हो जाएगा प्लेटिनम को। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, सफेद स्वर्ण के नाम से जाना जाता है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिसे वह, राइट आंसर क्या है? इन ऑप्शन में से कौन सा आंसर सही हो जाएगा? तो किसी अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिसे वह परावर्तित करता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, जिसे वह परावर्तित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, पारिस्थितिकी निम्नलिखित में से किसके बीच का पारस्परिक, पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है? पारिस्थितिकी जो है निम्न में से किसके बीच का पारस्परिक संबंधों का अध्ययन कहलाता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो यह जीव और वातावरण के बीच का पारस्परिक संबंधों का अध्ययन होता है। ऑप्शन नंबर जीव और वातावरण इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, पारिस्थितिकी शब्द को सर्वप्रथम प्रतिपादित करने का श्रेय किसे जाता है? पारिस्थितिकी शब्द को सर्वप्रथम प्रतिपादित करने का श्रेय किसे जाता है? तो रिटर साहब, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। पारिस्थितिकी शब्द को प्रतिपादित करने का जो श्रेय है रिटर साहब को जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, एडम उत्प्रेरक के नाम से इनमें से किसे जाना जाता है? एडम उत्प्रेरक के नाम से इनमें से किसे जाना जाता है? तो एडम उत्प्रेरक के नाम से जाना जाता है प्लेटिनम को। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, प्लेटिनम इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है? निम्न में से कौन सा कोशिकांग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है? तो वह है माइटोकॉन्ड्रिया। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, धब्बा रहित लोहा बनाने में लोहे के साथ प्रयुक्त होने वाली धातु कौन सी है? धब्बा रहित लोहा बनाने में लोहे के साथ प्रयुक्त होने वाली धातु कौन सी है? तो धब्बा रहित लोहा बनाने में लोहे के साथ क्रोमियम का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर क्रोमियम इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस रेडियोधर्मी तत्व की किरणों का कैंसर के उपचार में प्रयोग किया जाता है? निम्नलिखित में से किस रेडियोधर्मी तत्व की किरणों का कैंसर के उपचार में प्रयोग करते हैं? तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? कोबाल्ट। ऑप्शन नंबर कोबाल्ट। निम्नलिखित में से रेडियोधर्मी तत्व कोबाल्ट की किरणों का कैंसर के उपचार में प्रयोग किया जाता है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, निम्न में से किस कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है? निम्न में से कौन से कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है? तो सही उत्तर हो जाएगा गोल्जी का। ऑप्शन नंबर बी गोल्जी का इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए किसमें मिलता है?
न्यूक्लियस के बाहर डीएनए किसमें मिलता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया, ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। और ये आपका सरप्राइज क्वेश्चन है, कौन सी धातु कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में होती है? इसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में शेयर करके बताना है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा। चैनल पर नए हैं और इसी प्रकार के वीडियो प्रतिदिन प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। रोज हम तीन वीडियो अपलोड करते हैं, तीनों के वीडियो आपको नोटिफिकेशन से मिल जाएंगे और फ्री वीडियो है तो आप अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करना, आपके दोस्त ज़रूर ये वीडियो देखेंगे साइंस पढ़ने के लिए। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।